नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के बच्चे सोमवार को स्कूल में मतदान करने के लिए माता पिता को लिखेंगे पत्र। झारखंड के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि विधानसभा चुनाव को लेकर राज्य के सभी मिडिल एवं हाई स्कूल की कक्षा छह से बारहवीं के बच्चे सोमवार को अपने माता पिता के नाम मतदान करने के लिए पत्र लिखेंगे। 28 अक्टूबर को स्कूलों में पत्र लेखन कार्यक्रम सुबह 11 बजे से लेकर 12 बजे के बीच होगा। मम्मी पापा वोट दो भावुक संदेश पत्र के जरिए लिखकर उन्हें सौंपेंगे। मतदाता जागरूकता के इस नायाब आइडिया के क्रियान्वयन का निर्देश स्कूलों को दे दिया गया है। झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए चुनाव आयोग ने पहल की है। बता दें, सीईओ के रवि कुमार ने बताया है कि बच्चों द्वारा पत्र लिखने के पहले विद्यालय के प्रधानाध्यापक और शिक्षक उन्हें मतदान की आवश्यकता एवं इसकी महत्ता पर सभी बच्चों को उन्मुखीकरण करना सुनिश्चित करेंगे। तय समय सीमा के भीतर पत्र लेखन पर सभी बच्चे अपने पत्र को अपने घर ले जाकर अपने माता पिता को सौंपेंगे और उनसे मतदान के दिन मतदान अवश्य करने का अनुरोध करेंगे। झारखंड के राज्यपाल से मंत्री इरफान अंसारी की शिकायत। भाजपा महिला मोर्चा का एक प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार से मिला। इस दौरान सदस्यों ने मंत्री इरफान अंसारी द्वारा सीता सोरेन पर की गई अभद्र टिप्पणी से उन्हें अवगत कराया है। इसके साथ ही मंत्रिपरिषद से उन्हें बर्खास्त करने और चुनाव लड़ने पर रोक लगाने की मांग की। प्रतिनिधिमंडल में आरती सिन्हा शामिल थी। बता दें, प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल को सौंपे ज्ञापन में कहा है कि झारखंड के सामाजिक और राजनीतिक जीवन में सीता सोरेन का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण और सम्मानजनक है। राज्य के एक आदिवासी जनप्रतिनिधि के खिलाफ इस तरह के अशोभनीय शब्द का प्रयोग अत्यंत ही निंदनीय है। शिष्टमंडल द्वारा यह भी ध्यान आकृष्ट किया गया है कि मंत्री इरफान अंसारी द्वारा इस अपमानजनक बयान के अलावा सीता सोरेन को परेशान करने के उद्देश्य से जामताड़ा थाना में एक फर्जी मामला भी दर्ज कराया गया है। सीता सोरेन का हुआ अपमान, झारखंड सरकार पर बीजेपी ने उठाए सवाल। कांग्रेस नेता और मंत्री इरफान अंसारी की ओर से सीता सोरेन पर विवादित बयान को लेकर बीजेपी झारखंड सरकार पर लगातार हमला कर रही है। रविवार को केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि झारखंड में बहन सीता सोरेन का अपमान हुआ है। उन्होंने झारखंड सरकार और मंत्री इरफान अंसारी पर निशाना साधते हुए कहा है कि यह बयान सरकार की महिला विरोधी मानसिकता को दिखाता है। आगे उन्होंने कहा है कि आदरणीय सीता सोरेन भाजपा की सम्मानित नेता हैं और उनका अपमान झामुमो सरकार के महिला विरोधी रवैया को उजागर करता है। शिवराज सिंह चौहान ने झारखंड के गठबंधन सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि सीता सोरेन स्वर्गीय दुर्गा सोरेन की पत्नी हैं, शिबू सोरेन की बहू और हेमंत सोरेन की भाभी। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जिस सरकार के मुखिया हेमंत सोरेन हैं, उसी सरकार का एक मंत्री ने उनकी भाभी का अपमान किया। उन्होंने कहा है कि भारतीय परंपरा में भाभी को मां का दर्जा दिया गया। रामायण का उदाहरण देते हुए उन्होंने कहा है कि जब सीता माता का अपहरण हुआ था तब लक्ष्मण जी से पूछा गया था कि माँ सीता क्या पहना था, इस पर लक्ष्मण जी ने कहा था कि उन्होंने मां सीता के पैरों के अलावा कभी उनका चेहरा नहीं देखा, लेकिन Jharkhand में हर दिन सीता का अपमान हो रहा है। Jharkhand में अनाथ व दिव्यांगों को हर साल मिलेंगे 10 लाख रुपए। Jharkhand में सभी वर्ग के अनाथ व दिव्यांग विद्यार्थियों की पढ़ाई के लिए वाल्मीकि छात्रवृत्ति योजना लागू की गई है। इसके तहत विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम अवधि के दौरान प्रत्येक शैक्षणिक वर्ष के लिए ट्यूशन फीस का भुगतान किया जाएगा। ट्यूशन फी की अधिकतम सीमा 10 लाख रुपए प्रति वर्ष होगी। यदि ट्यूशन फी 10 लाख रुपए से अधिक होगी तो शेष ट्यूशन फीस का वहन विद्यार्थी स्वयं करेंगे। बता दें, Jharkhand के उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक सभी विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम की पूरी अवधि के दौरान किसी भी उच्च शिक्षण संस्थान में नामांकित होने पर चार हजार रुपये प्रति माह सहायता राशि प्रदान की जाएगी। दीपावली से पहले कोल इंडिया के मजदूरों को बोनस का भुगतान। कोल इंडिया प्रबंधन ने दीपावली से पहले ठेका मजदूरों को बोनस का तोहफा दिया है। ठेका कर्मियों के बोनस पर कोल इंडिया बोर्ड ने अपनी मुहर लगा दी है। इसके मुताबिक ठेका मजदूरों को सालाना आठ पॉइंट तीन तीन प्रतिशत बोनस का भुगतान किया जाएगा। इसे बीसीसीएल, ईसीएल व सीसीएल समेत कोल इंडिया व अन्य सभी अनुषंगिक कोल कंपनियों में कार्यरत करीब नब्बे हजार ठेका कर्मी लाभान्वित होंगे। दाना चक्रवात से खेतों में सो गई धान की फसलें। राजधानी रांची के आसपास के क्षेत्रों में दाना चक्रवात का असर देखने को मिल रहा है। खेतों में तैयार धान की फसल तेज हवा के कारण गिर गई है। इतना ही नहीं, रुक रुक कर बारिश हुई, इससे तैयार धान की फसल खेतों में सो गई। इस वजह से फसलों को भी नुकसान पहुँचा है। किसानों का कहना है कि बालियों में लगे दाने खराब हो जाएँगे। वहीं खेतों में लगे मटर, टमाटर, अदरक समेत सब्जियों को भी प्रभावित किया गया है। खेतों में जल जमाव के कारण खेतों में लगे मटर, टमाटर, अदरक समेत सब्जी सड़ने की भी आशंका जताई जा रही है। गुमला के 20 गांवों के लोग नहीं देंगे वोट। आज़ादी के 77 साल बाद भी सड़कें नहीं बनने से गुमला के घाघरा प्रखंड के बिमरला व दीरगांव पंचायत के 20 गांवों के करीब 15,000 ग्रामीणों में आक्रोश है। इन गांवों के लोगों ने इस बार विधानसभा चुनाव में वोट नहीं देने का निर्णय लिया है। बता दें, दोनों पंचायत के ग्रामीणों ने जनसभा की और फरमान जारी किया है कि अगर विधानसभा चुनाव में गाँव का कोई भी व्यक्ति किसी राजनीतिक पार्टी का बूथ एजेंट बनेगा तो उसके परिवार का बहिष्कार करते हुए दाना पानी बंद किया जाएगा। पंचायती कर सजा भी दी जाएगी। वहीं अगर कोई ग्रामीण भी वोट देने जाएगा तो उसे भी सजा दी जाएगी। पीएम मोदी ने ब्रिक्स सम्मेलन में रूसी राष्ट्रपति को गिफ्ट की सोहराई पेंटिंग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान चीनी राष्ट्रपति और रूसी राष्ट्रपति से मुलाकात की। दोनों देशों के राष्ट्रपति के साथ पीएम मोदी ने द्विपक्षीय वार्ता भी की है। पीएम मोदी और पुतिन के बीच गर्मजोशी से बातचीत हुई है। यूक्रेन रूस युद्ध के बीच पीएम मोदी ने शांति की बात भी की।
उसी दौरान पीएम मोदी ने रूसी राष्ट्रपति को खास तोहफा भी दिया है। गिफ्ट बेहद ही खास था। बता दें, रूसी राष्ट्रपति से मुलाकात के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें Jharkhand की फेमस सोहराई पेंटिंग गिफ्ट के रूप में दिया है। तोहफा पाकर पुतिन भी काफ़ी खुश नजर आए। Jharkhand अपने जीवंत जनजातीय कलाओं के लिए प्रसिद्ध है। सोहराई पेंटिंग राज्य की पहचान है। हजारीबाग जिले की यह खास सोहराई पेंटिंग स्थानीय कलात्मक परंपराओं की एक सुंदर अभिव्यक्ति है। Jharkhand के चुनावी समर में बिगड़ रहे नेताओं के बोल। Jharkhand विधानसभा चुनाव में नेता एक दूसरे पर तीखे शब्दों से प्रहार कर रहे हैं। चुनावी आसमान में गिद्ध, चील कौवे, बंटी बबली, जेल रिटर्न, चोर, गद्दार और बाबर से लेकर रिजेक्टेड माल जैसे शब्द गूंज रहे हैं। डंडा से मारो, आंख फोड़ दो, लात से मारेंगे, एक दूजे के लिए व्यापारी, जोकर, ये सब Jharkhand की चुनावी शब्दावली के नए शब्द हैं। बता दें, इन्हीं शब्दों को हथियार बनाकर चुनाव प्रचार के दौरान सत्ताधारी झामुमो गठबंधन और प्रतिपक्ष भाजपा गठबंधन के नेता एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। Jharkhand भाजपा के चुनाव प्रभारी व केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और सह प्रभारी असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा समेत राज्य में प्रचार के लिए आने वाले भाजपा नेताओं को मुख्यमंत्री Hemant Soren अपनी चुनावी सभाओं में गिद्ध और व्यापारी करार देते हैं। कहते हैं, चुनाव आते ही Jharkhand के आसमान में गिद्ध मंडराने लगे हैं। झामुमो ने कहा, जिलों के अधिकारियों को धमका रहे राज्य के सीईओ। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने प्रेस वार्ता कर कहा है कि राज्य में विधानसभा चुनाव के लिए प्रथम चरण की नामांकन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। वहीं दूसरे चरण का नामांकन 29 अक्टूबर को समाप्त हो जाएगा। इसके बाद चुनाव प्रचार होगा। चुनाव से पहले ही बीजेपी घबरा गई है, इसलिए अपने शक्तियों का दुरुपयोग करना शुरू कर दी है। ईडी, सीबीआई व आईटी को काम दिया गया है और तीन दिनों से इनका काम शुरू हो गया है। झामुमो ने आरोप लगाते हुए कहा है कि राज्य के प्रशासनिक अधिकारी और राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने कई जिलों के अधिकारियों को धमकाने की कोशिश की। झामुमो ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार, संजय आनंद और एवी होमकर पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि ये तीनों अधिकारी जिलों के अधिकारियों को डराने की कोशिश की है। इससे साफ पता चलता है कि भाजपा का मनोबल गिर गया है। लोहरदगा में वाहन चेकिंग के दौरान दो लाख बरामद। लोहरदगा के कुड़ू थाना क्षेत्र के चेटर मोड़ जिंगी मुख्य पथ पर जिंगी बगीचे के पास एफएसटी की टीम ने वाहन जांच के दौरान वाहन से एक लाख इक्यानवे हजार रुपये बरामद किया है। वाहन में मवेशी लदा था। सीएफटी की टीम को वाहन में सवार मवेशी व्यापारियों ने नगद राशि के संबंध में कोई वैध कागजात या जानकारी नहीं दी। जानकारी के अनुसार एफएसटी की टीम के दंडाधिकारी विशाल मिंज तथा पुलिस अधिकारी प्रदीप कच्छप के नेतृत्व में चेटर मोड़ जिंगी मुख्य पथ पर वाहन जांच अभियान चला रहे थे।
चुनाव को हम ले रहे चुनौती के तौर पर रविंद्र राय। प्रदेश भाजपा के कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर रविंद्र राय ने रविवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में प्रेस वार्ता किया। उन्होंने कहा है कि चुनाव को हम चुनौती के तौर पर ले रहे हैं। भाजपा ने Jharkhand को बनाया है और यही बचाएगा। चुनाव अपने आरंभिक दौर के अंतिम छोर पर है। उन्होंने किसी भी दल का नाम लिए बिना कहा है कि राजनीति में कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने लड़ के Jharkhand लिया है, लेकिन भाजपा ने अपनी सहमति से Jharkhand बनाया। भाजपा सबके सम्मान और सभी के हितों की रक्षा करती है। राज्य ने कहा है कि भाजपा पूरी ताकत से उतरी है। राज्य की जनता भाजपाई है। जनता भाजपा के लिए समर्पित है। जो सपना अटल बिहारी वाजपेयी ने देखा था, उसे पीएम मोदी के नेतृत्व में पूरा कर रहे हैं। मिथिला पंचांग के अनुसार 31 को मनेगी दीपावली। दीपावली हिंदू धर्म के प्रमुख त्यौहार में से एक है। इसे बड़े उत्साह के साथ मनाई जाती है। इस बार दीपावली की तारीख 31 अक्टूबर को पड़ रहा है। मिथिला पंचांग के अनुसार 31 अक्टूबर को दीपावली मनाना शुभ रहेगा। चतुर्दशी तिथि 31 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर तेईस मिनट तक रहेगी। पंडित नितेश कुमार मिश्रा ने बताया है कि मिथिला पंचांग के अनुसार अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर गुरुवार को दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट से शुरू हो रही है। इस वजह से दीपावली 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी। दीपावली के त्यौहार पर अमावस्या तिथि रात में हो रही है, जो 1 नवंबर 2024 को शाम में नहीं है। वहीं 31 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट पर अमावस्या लग रही है। इसी दिन अमावस्या पूरी रात है। इस दिन लक्ष्मी पूजा के लिए वृषभ और सिंह लग्न का शुभ समय उपलब्ध रहेगा। महँगाई पर अंकुश लगाने पर विफल रही केंद्र सरकार, सीएम। cm Hemant Soren ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि केंद्र सरकार लगातार बढ़ती महँगाई पर अंकुश लगाने में पूरी तरह विफल साबित हुई है। आवश्यक वस्तुओं, दवाइयों से लेकर रोजमर्रा की चीज़ों के दाम आसमान छू रहे हैं। इस स्थिति में आम नागरिक की स्थिति दिन प्रतिदिन मुश्किल होती जा रही है। Jharkhand सरकार ने जब मैया सम्मान योजना के माध्यम से आम परिवारों को राहत देने का प्रयास किया तो केंद्र सरकार तुरंत इसे रोकने के लिए न्यायालय पहुँच गई। यही सरकार उद्योगपतियों को अरबों खरबों रुपए की सब्सिडी देते समय मौन साध लेती है, परंतु जनकल्याण की बात आते ही विरोध में खड़ी हो जाती है। Jharkhand में ये जन विरोधी नीतियों का क्रियान्वयन करना चाहते हैं। सीएम ने कहा है कि आज आवश्यकता है कि हम सामाजिक सुरक्षा को मजबूत करें, न कि उससे कमजोर। गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों के हित में चलाई जा रही योजनाओं को और अधिक सशक्त किया जाए। यह समय है जनहित की नीतियों को प्राथमिकता देना, न कि उन्हें कमजोर करने का। कांग्रेस ने सीता सोरेन के खिलाफ दर्ज कराया मामला। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी का वायरल वीडियो प्रकरण का मामला तूल पकड़ता ही जा रहा है। अब जामताड़ा के कार्यकारी जिला अध्यक्ष विजय कुमार दुबे ने जामताड़ा के नगर थाना में सीता सोरेन के खिलाफ मामला दर्ज कराया है।
दर्ज किए गए मामले में कहा गया है कि विधायक इरफान अंसारी के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। वीडियो में काट छाट की गई है। राजनीतिक लाभ के लिए जानबूझकर छवि धूमिल करने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं जामताड़ा से बीजेपी उम्मीदवार सीता सोरेन ने कहा है कि इरफान अंसारी कोई बच्चा नहीं जिसे बोलने का ज्ञान न हो, उन पर मुकदमा करूँगी। जामताड़ा से बीजेपी उम्मीदवार सीता सोरेन के खिलाफ दिए गए विवादित बयान को लेकर इरफान अंसारी के खिलाफ जामताड़ा थाना में एफआईआर दर्ज किया गया है। Jharkhand के अस्पतालों में लगेगा एमआरआई और सीटी स्कैन मशीन। राज्य के मरीजों को अब हाईटेक सुविधा मिलेगी। इसके तहत राज्य के हॉस्पिटल में लेटेस्ट एमआरआई और सीटी स्कैन मशीन लगाई जाएगी। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने एक सौ बत्तीस करोड़ रुपए आवंटित कर दिए हैं। एक थ्री टेस्ला एमआरआई मशीन की लागत सत्रह करोड़ रुपए होगी, जबकि दो सौ छप्पन स्लाइड वाली एक सीटी स्कैन मशीन की कीमत पाँच करोड़ रुपए होगी। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार वर्तमान समय के चिकित्सा प्रणाली में एमआरआई और सीटी स्कैन मशीन की उपयोगिता अहम हो गई है। मशीनों की खरीद टेंडर के जरिए की जाएगी। रांची नई दिल्ली राजधानी का समय बदला। रांची नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस अपने तय समय पर रांची स्टेशन से नहीं खुली, इसका समय बदल दिया गया। यह ट्रेन अपने तय समय से कम से कम एक घंटे विलंब से खुली। बता दें, राजधानी एक्सप्रेस का रविवार को खुलने का समय पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर है, लेकिन यह ट्रेन छः बजकर पंद्रह मिनट पर रांची स्टेशन से रवाना हुई। दक्षिण पूर्व रेलवे के मुख्य जनसंपर्क पदाधिकारी ने यह जानकारी दी है। हालाँकि सीपीआरओ ने यह नहीं बताया है कि ट्रेन को रीशेड्यूल क्यों किया गया। बारह चार सौ तिरपन रांची नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन रविवार को रांची से आमतौर पर शाम को पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर खुलती है, जो सत्रह घंटे पचपन मिनट की यात्रा के बाद दिल्ली पहुँचा देती है। राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन रांची से खुलने के बाद लोहरदगा, डाल्टनगंज, गढ़वा रोड होते हुए दिल्ली तक जाती है। Jharkhand के एक्टर जावेद पठान को मिला छत्रपति शिवाजी महाराज गौरव अवार्ड। प्रतिष्ठित सम्मान समारोह Dada Saheb Phalke icon award film organisation 2024 में एक बार फिर Jharkhand के जावेद पठान को icon actor of the year की उपाधि मिली है और उन्हें छत्रपति शिवाजी महाराज गौरव अवार्ड से नवाजा गया। शुक्रवार को उन्हें सम्मानित किया गया। बॉलीवुड एक्टर को यह अवार्ड शिव शक्ति, तप, त्याग और तांडव में शुभ के किरदार और वेब सीरीज फेमस में विलेन के रोल के लिए मिला है। बता दें, पिछले साल जावेद पठान को यह अवार्ड एनआरआई वॉइस फिल्म के लिए मिली थी। गैंगस्टर अमन साहू पैसों को बिहार के बिल्डर के प्रोजेक्ट में लगाया था करोड़ों रुपए। एनआईए की जाँच में बिहार के भागलपुर जिला निवासी बिल्डर सह जमीन कारोबार से जुड़े शंकर यादव और जेल में बंद गैंगस्टर अमन साहू गिरोह के बीच गठजोड़ का खुलासा हुआ है। अनुसंधान में आए नए तथ्यों के आधार पर एनआईए की ओर से यह जानकारी अदालत को भी दी गई। अदालत को बताया गया है कि अमन साहू गिरोह ने रंगदारी में जो पैसे वसूले थे उसका निवेश शंकर यादव ने आकाश साहू के साथ मिलकर तुपुदाना में एक आवासीय प्रोजेक्ट में किया।
शंकर यादव वर्ष 2022-23 में अपने आईटीआर में सिर्फ चवालीस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रुपये होने का दावा किया था, जबकि उसके पास एक पॉइंट तीन जीरो रुपये करोड़ मिले थे। इसलिए इस पैसे को एनआईए ने गिरोह द्वारा रंगदारी में वसूलने का माना है। पीएम मोदी मन की बात में Jharkhand का किया जिक्र। पीएम मोदी ने रविवार को अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात के 115वें एपिसोड के जरिए देश के लोगों को संबोधित किया है। इस दौरान पीएम ने अपने संबोधन के दौरान विशेष रूप से Jharkhand का जिक्र किया। अपने संबोधन के दौरान पीएम ने कहा है कि उनकी सरकार धरती अब्बा भगवान बिरसा मुंडा और सरदार पटेल की 150वीं जन्म जयंती मनाएँगी। पीएम ने अपने जीवन के खास पलों का जिक्र करते हुए कहा है कि मेरे जीवन का सबसे खास पल वह रहा था जब मैं भगवान बिरसा मुंडा के जन्म स्थल उलिहातू गया था। पीएम मोदी ने 15 नवंबर 2023 के अपने Jharkhand के दौरे को याद करते हुए कहा है कि उनके जीवन में इस यात्रा का विशेष प्रभाव पड़ा। वह पहले ऐसे पीएम बने जो कि भगवान बिरसा मुंडा के गांव गए थे। छठ से पहले ड्राई फ्रूट्स की कीमतों में उछाल। छठ महापर्व नज़दीक है, लेकिन इससे पहले ड्राई फ्रूट्स की कीमतों में आग लग गई है। बाजार में बढ़ी कीमतों के कारण ये अब आम लोगों की पहुंच से दूर हो गए हैं। काजू एक हज़ार रुपये किलो की दर से बिक रही है तो मखाना 850 से 1200 रुपये किलो की दर से बिक रही है। वहीं काजू की कीमतों में 250 से 300 रुपये किलो की वृद्धि हुई है। मखाना की कीमत में भी 300 रुपये किलो तक की वृद्धि है। मध्यम वर्गीय परिवारों ने दोनों की खपत कम कर दी है। Jharkhand में आरजेडी ने कई सीटों पर बढ़ाई टेंशन। Jharkhand विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के लिए धनबाद और बोकारो से उम्मीदवार का चयन किसी सिरदर्द से कम नहीं है। बोकारो से पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर को उम्मीदवार बनाने की चर्चा है। उन्हें धनबाद से भी चुनाव लड़ने को कहा गया था, लेकिन उन्होंने इस प्रस्ताव से इनकार कर दिया है। वहीं दूसरी ओर धनबाद से कांग्रेस पार्टी के नेताओं में एक बार फिर अजय दुबे का नाम सबसे आगे है, लेकिन हाल के दिनों में पूर्व मेयर शेखर अग्रवाल के नाम की भी जोरदार चर्चा है। माना जा रहा है कि कांग्रेस इन्हें टिकट दे सकती है। इन्हें टिकट मिलने पर धनबाद का मुकाबला भी जोरदार होगा। वहीं सोमवार को दोनों सीटों पर निर्णय लिए जाने की पूरी संभावना है। बता दें, कांग्रेस के सामने एक और बड़ी समस्या है राजद को समझाने की। राजद ने झामुमो, वाम दल और कांग्रेस उम्मीदवारों के सामने अपने कैंडिडेट उतार दिए हैं। इससे गठबंधन में टूट के आसार बढ़ गए हैं। छतरपुर, विश्रामपुर, गढ़वा, धनबाद आदि विधानसभा क्षेत्रों में गठबंधन के दलों के बीच टूट की स्थिति बनी हुई है। गढ़वा डीसी और एसपी ने चुनाव को लेकर स्थल का निरीक्षण किया। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 को लेकर गढ़वा जिला उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक ने रिसीविंग सेंटर एवं मतगणना केंद्र हेतु चयनित स्थल गढ़वा का निरीक्षण किया और इसकी हो रही आवश्यक तैयारियों का जायजा लिया।
जमशेदपुर में तीन दिवसीय वार्षिक खेल संपन्न। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान जमशेदपुर में 25 से 27 अक्टूबर तक वार्षिक खेल और एथलेटिक्स मीट ऊर्जा 25 का रविवार की शाम समापन हुआ। इस आयोजन में छात्र छात्राओं ने जोश और उत्साह के साथ भाग लिया। यह आयोजन विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं और एथलेटिक्स गतिविधियों के माध्यम से छात्रों में खेल भावना को बढ़ावा देने के उद्देश्य से आयोजित किया गया था। बता दें 24 अक्टूबर को ऊर्जा 25 के तहत आयोजित क्रिकेट फाइनल्स में इलेक्ट्रॉनिक्स शाखा की टीम ने बेहतर खेल प्रदर्शन करते हुए विजेता का खिताब अपने नाम किया है। जेसवा दिवाली मेले में अंतिम दिन उमड़ी भीड़। जेसवा के तत्वाधान में मोराबादी में आयोजित दिवाली मेला 2024 का रविवार को समापन हो गया है। मेले के अंतिम दिन मौसम साफ रहने की वजह से बड़ी संख्या में लोग आए। मेले में वहां पार्किंग, सुरक्षा से संबंधित अन्य व्यवस्थाएं भी चाक चौबंद दिखी। टिकट काउंटर पर टिकट लेने वालों की लंबी कतार थी और सब कतारबद्ध होकर मेले परिसर में प्रवेश करते दिखाई दिए। जेसवा मेले के पांचों हैंगर में बड़ी संख्या में लोगों ने खरीदारी की है। मेले में सबसे ज़्यादा भीड़ रोजमर्रा के उपयोग की वस्तुओं की स्लॉट पर भीड़ थी। मेले में सबसे ज़्यादा भीड़ फूड कोर्टे में देखी गई। वहां विभिन्न प्रकार के व्यंजनों का आनंद लोगों ने लिया है। धन्यवाद।